क्या ये सोचते हैं कि सबसे लंबे समय तक मैंने राज्य में और जीत दिलाता रहा हूं अपनी पार्टी को, तो मुख्यमंत्री का चेहरा मुझे ही होना चाहिए, मुख्यमंत्री मुझे ही बनना है?
हाँ, सब ठीक। <laughs> बीजेपी में ठीक ठाक है।
वैसे बीजेपी में सब कुछ ठीक ठाक है?
हाँ, सब ठीक। <laughs> बीजेपी में ठीक ठाक है और आ, सब मिलके मजबूती के साथ इस चुनाव के मैदान में हम उतरने जा रहे हैं। कहीं कोई आपस में इस बात को लेकर टकराव नहीं है।
थोड़ा सा कह रहे हैं कि लिस्ट विस्ट में किसका किसका नाम आ रहा है, जिस वजह से थोड़ा सा मनमुटाव हो रहा है।
अब चुनाव के पहले अलग अलग मीडिया हाउसेस, अलग अलग पत्रकार अलग अलग सूची जारी कर देते हैं, तो उसमें थोड़ी बहुत चर्चा और बातचीत होती है, मगर सब एक दो दिन में सब साफ हो जाएगा, सब रास्ते निकल
क्योंकि जो ओपिनियन पोल आ रहे हैं, हालांकि हम ओपिनियन पोल नहीं करते हैं, लेकिन अलग अलग ओपिनियन पोल्स में देख रही थी, उसमें बीजेपी में भले ही बढ़त दिख रही है हर ओपिनियन पोल में, लेकिन सरकार बनाती हुई बीजेपी कहीं नहीं दिख रही है।
आज हम बढ़त की ओर, जो पिछले एक महीने के अंदर जो परिवर्तन आया है जनता की मानसिकता में और आपके जितने भी सर्वे के रिपोर्ट के आधार पे एक ग्रोथ दिख रहा है। अब मुझे लगता है जैसे ही आचार संहिता लगेगा, इनके हाथ से सरकार निकल जाएगी, इनके हाथ से तंत्र निकल जाएगा, उसके बाद आप देखिएगा कि और तेजी के साथ कांग्रेस की गिरावट शुरू होगी और भारतीय जनता पार्टी ग्राफ ऊपर बढ़ेगा। और ये बात मैं पूरे विश्वास के साथ आज कह सकता हूं कि 2023 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है। अब कोई शंका की कोई गुंजाइश डॉक्टर रमन को या छत्तीसगढ़ की जनता को नहीं है, ये मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूं। लेन देन हुआ है। जब पीएससी के पोस्ट को, पीएससी की भर्ती में भ्रष्टाचार हो सकता है, तो और दूसरे मामलों को लेकर आप तुलना कैसे कर सकते हैं?
डॉक्टर रमन सिंह क्या ये सोचते हैं कि सबसे लंबे समय तक मैंने राज्य में और जीत दिलाता रहा हूं अपनी पार्टी को, तो मुख्यमंत्री का चेहरा मुझे ही होना चाहिए, मुख्यमंत्री मुझे ही बनना है?
नहीं नहीं, कोई देखिए, मुझे जब अवसर रहा, पार्टी ने एक बार, दो बार, तीन बार मौका दिया और पंद्रह साल मैंने मुख्यमंत्री के हैसियत से काम किया। केंद्र में मंत्री के रूप में भी पाँच साल मुझे काम करने का अवसर मिला। आगे जैसा भी पार्टी का निर्णय होगा, जो तय होगा, मैं उसके साथ हूं। उसमें कोई जरूरी नहीं कि डॉक्टर रमन ही हो। भारतीय जनता पार्टी कमल निशान हमारे लिए पर्याप्त है। कोई भी व्यक्ति।